कि हेलो फ्रेंट्स वेलकम टो ओर यूट्टूब चैनल स्पीस स्वागत है आपका आपके अपने परिवार स्पीस पॉइंट में मैं सोनों आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों आज किस क्लास में हम पढ़ेंगे बिसी फर्स्ट येर के अब्जेक्ट दोस्तों होता था एक ही फिर्पर होता था लेकिन अब आपके więcej फंस्ट एयर को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया गया है दोंपांट में करने का मतलब है कि यहीं कि 않은 cancer semester में बात दिया गया है first और second semester में ठीक है अब आपका पेपर दो semester में कराया जाएगा यानि first year में दो semester इसी सब को मद्दे नदरते रखते हुए आज आपके first semester की chemistry start कर रहे हैं जिसमें आज का हमारा चाहुथा lecture है जिनमें आज हम बात करेंगे second lesson second पर जिसका नाम है simple bonding simple bonding theory of molecules यह आपका second chapter है जिस पर हम लगबग 45 objective type प्रस्णों को solve कर चुके थे पिछली कच्छा में आज हम solve करने का प्रियास करेंगे लगबग 50 important question को solve करेंगे आज किस क्लास में दोस्तों चले start करते हैं आज की क्लास और यह रहा आपका चौथा प्रस्ण चौथा प्रस्ण है which of the following does not exist on the basis of molecular orbital theory which of the following does not exist the basis of molecular orbital theory इन में से कौन सा molecular orbital theory के द्वारा exit नहीं होता है तो basis molecule होता है इन में से क्या होता है hydrogen helium यह ही टू यह लाइटू इन में से कौन सा होगा सबसे पहले देखें इसमें MOT यानि माली कुलर और बिटल त्वी पूछा गया है मोटी पूछा गया है तो सबसे पहले मोटी जान लेते हैं माली कुलर और बिटल त्योरी आखिर में हाय गया देखें इस त्योरी को इस त्योरी को हकल्स और हुंड और मू कीकन हकल्स हुंड और मू कीकन ने दिया था जिसको हम MOT कहते हैं माली कुलर और बिटल ठेखbn के ए अचा अब इस थोरी में हमें पढ़ना क्या ठा इसना होता इस त्योरी से हम साभस यह जज्ग बंद होते हैं July Post बंड होते हैं उनके अड़ों की ब्याच्छा करते हैं उनके अड़ों की हम ब्याच्छा करते हैं देखिए जैसे आक्सीजन है जो आक्सीजन है उसके पैरा मेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें के द्वारा ऑक्सीजन के पैरा मेंगनेटिक बिहेवर को हम चेक करें तो उसमें आसानी से हमको पता चल जाता है इसलिए यह थे बनाई गई थी अड़ों के सा संयोजग बंदों और अड़ों की संयोजगता को आसानी से ग्याद करने के लिए ठीक है तो यहीं आपकी क्या है आप प्रस्ण पूछा गया था इसका अंसर आपको बताना है इनमें से पूछा गया है कि कौन सा एलिमेंट या कौन सा कंपाउंड माली कुलर और डिटल थेयोरी के यहेविर से एक्षिट नहीं होता है 45 नमर प्रस्ण है चले इसका जवाब आप लोग अपक्रमेंट बाक्स में करेंगे प्रस्कास जबाब हो जाएगा आपसन नमर शी यानि क्या हो जाएगा ही टू यह जो है यह क्या होगा और और अर्बिटल थे ओरी के माध्यम से एक्जिप नहीं होगा ठीकर यह एक्जिप नहीं होता है चलिए शीहारी समय प्रस्कास देखेंगे पूछागे है difference in the energy between the molecular orbital theory format and combining orbital is called difference in energy between the molecular orbital form the combining orbital is called क्या कहलाएगा bond energy you antibonding energy यह stabilization energy nd stabilization energy इनमें से क्या कहलाएगा 46 नमबर प्रस्त का जवाब देने का प्रियास करेंगे 46 नमबर प्रस्त का सही जवाब क्या हो जाएगा मित्रों आप लोग बताएंगे 46 नमबर प्रस्त का सही जवाब इसका अंसर हो जाएगा आफसन नमबर C कहलाएगी ठीके इस प्रकार आपका राइट एंसर हो जाएगा आपसन नमबर सी देखे दोस्त जल्द ही ठीवरी की क्लास होगी ठीवरी की क्लास जल्द ही स्टार्ट हो जाएगी आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहिए और यह मानकर चलिए पंद्रा से 17 तारिक तक हम धेवरी की क्लास स्टार्ट कर देंगे ठीक है दोस्तों तो आप लोग इस पीस ठीवरी पॉइंट कर तो अगर जूरे हैं तो वीडियो को लाइक कर दिजे और जो हमारे चैनल पर नूइन है यानि नए सेसक्राइबर है तो वीडियो को लाइक और शियर जरूर करिएगा दोस्तों ठीक है पीडियाफ के लिए आप टेलीग्राम चैनल जॉइन कर लिजिए वहां आपको क्लास का पीडियाफ मिल जाया करेगा और जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज होगी आपकी ब्यस्ति से रिलेटर वह आपको प्राफ्ट होती रहेंगी चलिए प्रस्मर देहन देंगे प्रस्ण की प्राकिप्टि को आपको देखना है केवल अब्जेक्टिव टाइप प्रस्ण साल्व करने का आपका यही मतलब है कि आप प्र सब्सक्राइब को आपको क्या करना है इन सभी अब्जेक्टिव टाइप प्रस्णों को आपको क्लियर करना देखें जिनका पुराना स्लेबर से पढ़ रहें वो भी इसको ध्यान देंगे क्योंकि इन में सभी समवाई था जो आपका इन और गनी कमेस्ट्री हुआ करता था जो आप इन और गनी कमेस्ट्री में पढ़ते थे वही इसमें पढ़ना है फर्स समेस्ट्र में ठीक है तो इसके लिए बिलकुल निश्चनत रहिए चलिए क्लास से स्टार्ट करते हैं और देखते हैं अगला टॉपिक क्या है अगला टॉपिक है 47 नमर प्रस्णा है दा करे बढला हीन में से 47 नमबर प्रस्णा जवाब इसका एंशर हो जाएगा अप्शन नमबर सी जैनी एस्टूइपमोर स्टेबल देन एस्टू मारे जेखे एस्टूबर बस मोर स्टेबल और मॉर्स क्यों है क्यों कि हाँ पर प्लस स्टाइज लागा हुआ है और इसमें क्या हो और एच्टू प्लस आयन तो एच्टू प्लस आयन मोर स्टेबल देन एच्टू माइनस आयन ठीक है तो इद्धे राइट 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 एंसर क्या हो जाएगा आप सन नमबर सी बढ़ेंगे अगले पर आट तालिस में परसना है दा बॉंड आडर आप एच ए प्लस तू एच्टू प्लस मालेक्यूल आयन इच दा बॉंड आडर आप एच्टू प्लस मालेक्यूल आयन इच्टे के बॉंड आडर निकालना है आपको तो बॉंड आडर के लिए इसका फर्मूला आप लोग को नहीं पता होगा अगर पता है तो अच्छी बात है और नहीं पता है कैपिटल एलेक्टरान इंटी बॉंडनिंग मालिकुल अपान टू ठीक है यह इसका होता है NB-NA upon 2 यह bond order निकालने को निकालने का फार्मॉला होता है ठीक है चलिए इसका अंसर बताएंगे आप जल्दी से आप लोग और निकालिए सबसे एक वर निकालते हैंगे उनकाएंगugen और या लगता और बताएंगे निकालने का किस अप्रियों किसे हैंटेहांगे चलिए को वर यहां पर है प्रोडस चार्ज लगा है और 50 याँस चार्ज लगा है यह पार तो यहां पर क्या हो जाएगा ? यहां पर एक हो जाएगा यानि 2-1 by 2 बराबर 1 by 2 यह राइट एंसर यानि आपका बॉंड और कितना हो जाएगा ? चलेंगे उन्चाफ नमर पर जियां देंगे उन्चाफ नमर पर प्रसन है which of the falling molecule has highest bond order इन में से किस molecule के पास सबसे अधिक यानि सबसे ज़ादा bond energy होती है यानि किस molecule के पास सबसे ज़ादा bond energy होती है आपको इस बताना है उन चार्ष नमर प्रस्ण में चलिए पहला है F single bond F B दिया गया है C single bond C और C दिया गया है N single bond N और O दिया गया है O single bond O, इन में से आपको बताना है कि किस के पास सबसे highest bond energy होगी, 49 number person, 49 number person का सही जबाब क्या हो जाएगा, आप लोग बताने का परियास करेंगे, इसका सही answer हो जाएगा, option number C, nitrogen के पास सबसे अधिक bond energy होगी, ठीक है, तो right answer क्या हो जाएगा, option number C हो जाएगा जाएगे, बढ़ेंगे अगले बस पर अगला प्रसन पूछा गया है आपसे, अगला प्रसन है, पचास नमबर प्रसन, in which of the following fear molecule have bond order 3 and are isoelectronic configuration, इन में से आपसे पूछा गया है किस के पास, इन में से किस के पास molecule होते हैं, यानि bond order 3 होता है, इन में से किस molecule का bond order 3 है, और वो isoelectro, या isoelectronic configuration में भाग लेते हैं, और उनके साखा हैं, उनके pair हैं, आपको इसका बताना है, answer 50 नमबर प्रसन का, चलिए, 50 नमबर प्रसन का answer क्या हो जाएगा, आप लोग बताने का परियास करेंगे, इसका answer ह हो जाएगा, आपसर नमबर ए, यानि cn- और co, cn- और co, यह क्या है, यह molecule है, जिनकी bond, जिनका bond order कितना होता है, 3 होता है, और यह isoelectronic configuration में भाग लेते हैं, यह isoelectronic configuration में भाग लेते हैं, यानि 50 नमबर question का, आपसर एस सही है, cn- और co, चलिए, अगला प्रसंध्यान दें एक जाएंगे, 51 नमबर प्रसंध्यान देंगे, 51 नमबर प्रसंध्यान पूछा गया है, 51 नमबर प्रसंध्यान पूछा गया है, कि bond order आप, bond order आप, o2, यानि oxygen का bond order बताना है आपको, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, electronic configuration करेंगे, oxygen का, ठीक है, 8 होता है, 1 is 2, 2 is 2, 2p6, ठीक है, यानि इसके सबसेल में कितने electron है, लाज सबसेल में, 6 electron, और, anti-bonding electron कितने है, तो 6 minus anti-bonding कितने है, o2, 2 है, 6 minus 2 upon 2, यानि 6, यहाँ पर हो गया 4, और यहाँ पर 2, 22 जा, 4, यानि answer कितना हो जाएगा, 2, यानि right answer कितना हो जाएगा, option number, a, यानि bond order, oxygen का bond order कितना है, 2 हो है, यानि 51 number person का सही जवाब क्या हो जाएगा, 21 number person का सही जवाब हो जाएगा, option number, a, right answer हो जाएगा, चले, 52 number person ध्यान देगे, 22 number person है, the bond length, आप, is places, o2, o plus 2, and, o minus 2, are the order, आप, इतने बताया गया है, कि इन में से, किसके पास, जो bond length होगी, वो किसकी सबसे अधिक होगी, और इनका क्रम क्या होगा, सबसे पहले कौन आएगा, इन तीनों में से, o2, या, o2 plus charge, या, o2 minus charge, इन में से, सबसे पहले, किस, कौन सा होगा, यानि, bond length, सबसे अधिक, किसका होगी, किसकी होगी, इस पैसी, चले, बताये, 22 number person, 22 number person का answer देने का आप लोग परियास करेंगे, दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो, तो प्लीज कमेंट कर दीजे, कमेंट करके answer इसका देने का परियास करिए, और वीडियो को लाइक कर दीजे, चैनल पर जो नए हैं, वो subscribe कर लिजे, देखिए, आप थो चैनल पर दूले रहिए, और टेलीग्राम चैनल को जाइन कर लिए, चैनल एंसर देने का परियास करेंगे, इसका answer हो जाएगा, आप से नमबर डी, इसका answer क्या हो जाएगा, आप से नमबर डी हो जाएगा, और इसका answer क्या हो जाएगा, आप से नमबर डी, ओर टू माइनस है लेज तेन ऊका यह और यही इसका ओडर हो जाएगा यहाँ राइट एंसर हो जाएगा अपशन नमबर दी इसका करम आपको बता दिए हो नमगे और ऑट्वर ओर टुपलस ठीक है राइट एंसर हो जाएगा बढ़ें एक लिए पर यानि दी आप्शन सही है आपको अब बत to support is Expertinkum number of impaired electron इन में से किसके बास कि अनपिय इल्क टरन की संख्या मैक्सिमम आपको बताना है किसके पास होंगे ल आई डुशा ही डी टुब्लस जबी इ टू या वी टू इन में पूरे कच्छक पूरा नहीं होता है क्या होता है तो आप लोग बताने का परियास करेंगे इसका अंसर क्या हो जाएगा और इसको आप अपने हाथ में एक रप और एक पैंसल यह पैंसल यह पैंसल लेकर बैठिए जिससे क्यां ने में कि तिरपन नॉबर प। रस्ना है प्यचाव दफो लेएंग इसक्षक हैं मैक्सिमंण नंबर आप उन्पेड इलक्टॉ इनमें से किसके पास माइक्सिम्य mentorship किसके पास maximum है अभी लग्टान यानि आयोगमित लग्टान के तो आपसन दिया गया है ओटू ओटू प्लस ची ओटू माइनस या ओटू ओटू टू माइनस चार्ट में से किसके पास अधिक होगा तो इसका अंसर हो जाएगा तिरपन नमबर प्रस्ट नहीं इसका आप निकालने का प्रियाश करें निकालने कर इसका अंसर देंगे आप लोग तिरपन नंबर प्रस्ट का इननो हो जाएगा option number a यानि ओटू के पास क्या होंगे अधिक होगी किसके पास होगी अधिक ओटू के पास चलिए चमवन नमर प्रसंद देखेंगे विच आप दा फॉल्लविंग इस पेशिज देज नाट एक्जिट अंदर दर नार्मल कंडीशन नार्मल कंडीशन में इनमें से कौन सा तत्व है जो एक्जिट नहीं होता है अंडर दा कंडीशन आप इस पेशिज चमवन नमर प्रसंद इसका एंसर क्या हो जाएगा जल्दी से पताएंगे आप लोग चमवन नमर प्रसंद का इसका एंसर हो जाएगा आप्षान नमर सी अप्षान नमर सी हो जाएगा आप्षान इसका यानि करेक्ट एंसर इस बीए टू बढ़ेंगे अगले पर देखें अगला नमर पर अप्रसंद की अपूछा गया ध्यान से देंगे ध्यान पढ़ेंगे stability of species li2 li2 minus and li plus 2 increases in the order बढ़ते क्रम में इनको लगाना है इनका बढ़ता क्रम क्या होगा सबसे पहले कौन से आएंगे सबसे पहले कौन सत्त जो है stability के अधार पर इनको किस प्रकार हम क्रम पे लगाएंगे इसका अंसर देने का प्रियास करेंगे इसका अंसर हो जाएगा आफसर नमर भी अभी मैंने आपको बताया था अभी oxygen के क्रम में मैंने बताया था ना कि अपको घरते करम में चलता है ठीक है और जब भी आपको पूंचाबाओ stability के दार पर आपको बढ़ते करम में चलता है बढ़ते करम में ठीक है तो यह आप ज्यान रखेंगे चले बच्पन नमर परस्ट का सही जवाब क्या हो जाएगा आप अगले परस्ट को ज्यान देंगे अगला परस्ट नहीं, आप बाओ प्रिस्पल इस आप देंड इन फीच एक परदसीर करता है या कौन नियम परदसीर करता है आप नियम के दौरा क्या हमें सा कों सा बितने नियम को सही है पहला पहला क्या पहला दिया गया है 1s2 2s2 2p6 दूसरा दिया गया 1s2 3p6 और 3s2 C दिया गया 1s2 3s2 3p6 और D दिया गया 1s2 2s2 3p3s2 इन में से आपको बताना है कि कौन सा अबाउ के नियम के नुसार है कौन सा अबाउ का नियम सिद्ध करता है चले आप लोग बताने का प्रियास करेंगे इसका अंसर क्या हो जाएगा चले 56 नंबर प्रसका जबाब देने का प्रियास करेंगे 56 नंबर प्रसका अंसर क्या हो जाएगा 56 नंबर प्रसका सही अंसर हो जाएगा यह नियम आप बाहू का नियम है इसका क्रम आप लोग जानते हैं यह इसका क्रम है यह आप बाहू नियम के क्रम है और इनको आपको इसी तरह से आपको निकालना है तो आपका एंसर हो जाएगा आपसर नमबर ए अगला पढ़ेंगे फिच आप दा फॉलिंग इस्प्लेंड दा सीक्वेंस आप फिलिंग दा इलक्टान इन डिफ्रेंट शेल्ट मालभ इन में से कौन इक्स्प्लेंड करता है कि जो आएलक्टान होंगे युद्ध इलक्टान की संक्षा क्या होंगी वो डिफ्रेंट डिफ्रेंट सेल में फिल होनी चाहिए यह किसका नियम बतादा है आपको बताना है जो लोग भी जानते हैं जल्दी से कमेंट करके बताएंगे सटावान नमबर प्रस्ट का जवाब इसका अंसर हो जाएगा आपसर नमबर C यानि आल आप डीस यह गलत अंसर है यानि डी नमबर नहीं है आपसर नमबर C में 1 apart और दी में 5 छाएग paar इसको ध्यान रखेंगे चलेंगे अथावा नमर पर सेजानेंगे जंग्यूरलकंद का नियुक्तं यहाँ नोनısı से में तो इस अछल टिनमर के शोंसे बन्यास पफ्म करना है उन्टीस नमखे treaty परोट का perme स्था करेंगे तो एसके लास सबसे अद्यानिक कर एक्ष्म कमदार आएंगे यहाँ ठानी能द प्रियास करके जल्दी से बताने का प्रियास करेंगे इसके लास अफसल में कितने अलग्टान आएंगे 29 है और यहां पर लिखा है टू प्लस चार जानी इसमें से दो माइनस भी हो जाएगा यह यह निसाटाइस यह निकी 27 जल्दी से आप बताईए यह यह अप्थावन नमर प्रस्न इसका अंतर वह जाएगा आपसन नमर डी और अपसन नमगी दर आइट यह यह ज़िए चलेंगे अगले प्रसफर अगला प्रस्ना है जेको फुंसलों प्रस्ना है आप अप प्रिंस्पल का नियम यह कौन सा इसमें से सेटिफाइड नहीं कर और इन ए उन्सर नमर प्रस्ट इसका अंसर वह जाएगा आप संबर भी सी यू अजी इना चेटिफाइड वाई आप वाउप्रिस्पल जैनि आफसर नमबर सी अपका और बाइबागर आम keen to energy level and Full utility never एंवर आफ थृक्टू के लिए energy level how many orbital of all kinds of Possible यानि इन बरवर टू इनर्जी लेबल ये कितने और्बिटल या कितने प्रकार के और्बिटल पॉस्विल हैं। कितने प्रकार के कच्छक प्र士नijn तू तू थरी फोर या फाइट साथ नमबर प्रस्ट इसका जवाब हो जाएगा आपसर नमबर सी यानि चार चार टाइब के ऑर्बिटल पॉसिबिल है इसके लिए एकोल टू टू एनर्जी लेवल के लिए ठीक है बढ़ाएंगे एकसर नमबर प्रस्ट एकार्डिंग टू प्रस्ट इनमें से कौन सा अलक्रांज सबसे पहले फिल होगा फोर डी या फाइप प्रस्ट इनमें से बताएंगे इसका अंसर बहुत ही इंप्वार्टन प्रस्ट है और बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक है यह आप टॉल्स में पढ़ चुके हैं ठीक है और जब थेवरी की क्लास होगी तो आपको आप बहु प्रिस्पल पावरिक स्लिंशन ला अंसर्टेंटरिली प्रिंस्पल रिजोरेंस लिमिटेशन आप रिजोरेंस और एमोटी बैसपर थेवरी बैलेंस बर्ण थेवरी इन सब के बारे में आपको पहले चेप्टर बताइंगे कि सर्थेवरी की क्लास स्टार्ट की जाए ठीक है तो आपके कमेंट के आधार पर हम थेवरी की क्लास स्टार्ट करने का प्रियास करेंगे और जितने लोग भी ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट करके अपना फीड़्बैक जरूर देना देंगे आप लोग चलिए एक सबसे पहले फाइप एस एलक्टान फिल्ड होगा आप बाउट के अकार्डिंग चलिए बासर नमर पर ध्यान देंगे बासर में पर साइधा ग्राउंड स्टेट टर्म सिंबल आप सबस्क्राउंड से बिद्डी अनसरटन तर्म जदी से अब बताएंगे ग्राउंड स्टेट अचलिधी प्रिंस्पल यहुन monitor पर चीए अच चान्वरं में gel लेंगे यही यह प्रस्द्र करता है और आपको बताना है इसका हो जाएगा अपर सी अ कि इसका अपसंव जाएगाcomings nommers 6 यानि आपवाव स्पल यह निम को करता है आप अपनेसपर स्बाइट प्रस्ट Malcolm तरेंगे कि दिर्सन मिद्रशा गया है कर्डें टो आप इनची ओ Wahr हो पॉल इस कहाूं को एकार्डिंग YOU अप्रेष्पल की मिद्ध करेंग टुडanor Ahina इनर्जी 3D 4S and 4P 3D according to above principle the correct order of energy of 3D 4S 4P orbital is इन में से आपको बताना है आप बाओ प्रिस्पल के अंसार आपको इनका करम बताना है यानि 3D 4S और 4P का सबसे पहले कौन आएगा सबसे पहले 4S आएगा या 3D आएगा या 4P आएगा जल्दी से आप इसका अंसर देने का प्रियास करेंगे चले जल्दी से इसका अंसर करेंगे आप लोग तिरस्ट नमबर प्रस्ट दस सेकंड भी चुके हैं किसी का अंसर अभी तक जल्दी नहीं आया है जल्दी से अंसर देने का प्रयास करेंगे आप लोग इसका अंसर हो जाएगा आपसर नमबर सी सबसे पहले 4S आएगा फिर 3D आएगा फिर 4P आएगा ठीक है आप लोग इसका करम याद रखेंगे इस प्रकार आपका आपका अपसर नमबर सी सही हो जाएगा चल्m देंगे दिया गया पेंटागोलल बाई पिरामीदल इस्टेक्चर कंटेंड कंटेन इससे टेक्चर कंटेन बाइंडल एप 바मिक्ट्री यह निकी निकी इस टेक्चर बॉन एंगिल कौंजा बॉन एंगिल कंटेंड करता है। आपको यह बतारा है चौंस्ट नमबर प्रस्ट का चौंसर नमबर प्रस्ट का सही जवाब क्या होजाएगा इसका अंसर हो जाएगा आप शन्मबर एध यानि की ये 120 डिगरी 90 डिगरी और 180 डिगरी बॉंड एंगिल को प्रामक्टली क्या करता है कंटेन करता है यानि option number A सही हो जाएगा पैसर नमबर पर ध्यान देते हैं पैसर नमबर परसन क्या है पैसर नमबर परसन है XEF2 involves hybridization यानि XEF2 में कौन सा संक्रन पाया जाता है आपको इसका अंसर बताना है 65 नमबर परसन का इसका अंसर हो जाएगा option number A SP3 XEF2 में क्या पाया जाता है कौन सा संक्रन पाया जाता है SP3 संक्रन पाया जाता है यानि option number A सही होगा इसका बढ़ेंगे अगले परस्पर छासर नमबर परस्पर पुछा गया है इसका इसका अंसर नमबर परस्पर देखेंगे चलिए इसका अंसर हो जाएगा option number D यानि SP संक्रन के पास क्या होते हैं नमबर परस्पर देखेंगे शानसर नमबर परस्पर पूछा गया वीच आप दब फोरिंग हाइब डाइजेशन हाइज स्क्वायर प्लेयर जियुमेटरी मतलब इन में से किस संक्रन के पास इसक्वायर प्लेयर जियुमेटरी होती है आप सबस्पर परस्पर अपिसका अंसर हो जाएगा option number A यानि SP 3D के पास स्कॉर प्लेजर जियोमेटरी होती है यानि आप सन नंबर क्या हो जाएगा आप सन नंबर ए सही हो जाएगा आप सन नंबर पर संहान पर देंगे आप स्भूचा गया है अब इसका अंतर बताना है कि इस ओ फ्टू का अलेक्टर इस ट्रक्चर क्या है और इन में हाइब्रिट यानि संक्रण की संख्षा क्या होगी इसमें संक्रण कौन सा पाया जाएगा कौन सा संक्रण पाया जाएगा fut resp2 sp3 sp3 spd 3 जल्दी से बदाने का परियास करेंगे तोरंत आप लोग कमेंट करिए इस प्रसमें तुरंत आपको जवाब देना देखें संक्रण से रिलेटेस जितने भी प्रस्टे हें ये सब को आपको करा दिया गया हैchn morality द ένα असे नहीं किन असर को जड़ी से अप्ट इसका अंसर करेंगे आप सब्सक्राइब कर रहा हूं तुरंब आप अच्छा करेंगे जली इसका अंसर हो जाएगा आप से नमर दी यानि SP3D SP3D the right answer हो जाएगा यानि बढ़ेंगे अगले पर पूछा गया आप SP3D will be got यानि SP संक्रण में कौन सा रिजल्ट होता है इनमें से कौन सा पाए जाता है इनमें क्या यह पाए जाता है कि आपको बताना है इनमें से चार आपसन में से 59 नमर प्रस्ट का सही इंसर क्या हो जाएगा आपसन नमर सी हो जाएगा यानि स्पीघ्री इनी क्या हो जाएगा फोर और विटल इंटेटरा है डाएक्षन इता राइट एंसर यानि आपसन नमर सी सही आपसन नमर सी सही है आपसन नमब सी सही है एक यह आप सी अगला प्रस्ट है अधसे आप एक्स फॉर मालेक्व साथ्तर नमर परस्म ध्यान दें पूछा गया है कि सेफ आप XE F4 मालीकुल इनमें सेफ XE F4 मालीकुल का सेफ कैसा और आकार कैसा होगा यह आपको बताना है यह जली अब वोग बताने का प्रियास करेंगे इस प्रेस्ट का जबाब साथ्तर नमर परस्म इसका अंसर हो जाएगा आपसन नमर डी यनि स्क्वार प्लेइनर क्या हो जाएगा स्क्वार फ्लेइनर हो जाएगा XE F4 का जो Sains है वो क्या हो जाएगा स्क्वार प्लेइनर हो जाएगा यनि Knight Independenceать-A zur आपसन नमर डी कट्रोम प्रस्न NOI विच वन आप दर फोलिंग मालिकूल क्तेंड आप आप पाई बॉंड इंन वे से कौनसा मालिकूल है जो पाई बॉंड कंटेंड करता है इसका आपको बताना हे 175 प्रस्वाजा का आपसन नमबर सी यानि ह्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट और यह एंसरी आपसन नम्बर सी बातान नम्बर पर ध्यान देंगे दिया गया है आपसन ए है वन वाई-फॉर एस करेक्टर वन बाई-टू एस करेक्टर 1 वाई 2 वाई 3 एस करेक्टर और 3 वाई 4 एस करेक्टर इन चारों में से आपको बताना है यह देखे यह थोड़ा important प्रस्न है और यह objective बनने की पूरी संभावना बनी रहती है तो इसलिए आप इसको IMP लगा करके इस question को not कर लेजएगा या screen shot ले लेजे ठीक है प्रस्न का अंतर हो जाएगा आपसा नमबर यानि जब भी पूछा जाए SP3 संकरण में औरवीटल कौन सा बिटल कंटेन करता है SP3 आरवीटल यानि SP3 संकरण कौन सा ओर बीटल और बीटल जो है वो कंटेन करता है तो आप क्या बताएंगे बताएंगे वन बाई-4 एस करेक् ठीक है यही contain करता है यायनी right answer is option number a 73 number प्रष्प न ध्यान देंगे 33 number प्रस्थ नह damageב동 है da incorrectly matched Sinne Mang the following is incorrectly matched peer कौन SMACE primarily Community beyond debate कौन से है कौन सा incorrectly यानि ऋम्य कौन सा disappointing नहीं गलत तश्वा है आपको एहीं बताना है कि यिन से कौन सा गलत है चलिए तीफटर लिटो नभर परस्रन का तरह हो हो जाएगा आपर समNow या या इप्र डींव फाइब फाइब जो आ है वो त्राईगोनल ग्रीमिडल बाई पिरामिडल नहीं होता है यह इसकाappelle हो जाएगा आप से नंबर ए सिर्ट नमबर परस्ण का से जवाब हो जाएगा आप से नंबर ए यह यह नि राइट एंसर आप सब्सक्राइब बात करते हैं चाहतर नमबर परस्ण है कर्वन एंट द्याइबन में किस प्रकार के बॉंड सेब्ध बना होता है और इसकां प्रेमियह क्या होता था एसकी इस जवाफ की था और आप को बताना है फब्रेफाइट लक्तरान जो हैते हैं वह क्या होते हैं वह क्या होते हैं लोकेट अज आपको बताना है किसमीं buy graphite electron क्या होते हैं 50 अनुम्ด को प्रसे देना है को 50 अनुम्ड प्रसेल हो जाएगा option असे क्या हो जाएगा option नमबब अभी सेप्रेट आउट बीन दर एक प्रसेथ और आपका हो जाएगा अपसर नमर दी बढ़ेंगे दूसरे पर आपका दूसरा प्रस्था है आपका दूसरा परस्था है आप पोरांस आप oxygen it in boric acid b3b o3 are respected me कि अब को बताना है इसका अंसर लिए गया दा स्टेट आप संक्रण का स्टेट क्या है बोरान और oxygen atom के acid boran और oxygen atom जो है वह बोरीक एसिट के साथ यानि बोरीक एसिट का पर्मॉला क्या होता है एच रजी कि यह आपका होता है और इसके साथ कौन सा संकरन बनाते हैं ऑक्सीजन और कार्बन कोन सा संकरन बनाते हैं आपको बताना नहीं फशेंसर कैंसर क्या अपसर नमर की यह बनाएंगे यहां पर बोरान बनाएगा SP2 संक्रन और Oxygen बनाएगा SP3 संक्रन ठीक है तो राइट एंसर हो जाएगा आपसर नमर भी अगले प्रस्पत बढ़ेंगे 77 नमर प्रस्पत दिया गया है दा स्ट्रक्चर आप CUH2O4 प्लस प्लस आयन इच मतलब यह दिया गया है इसका स्ट्रक्चर पुछा गया है तो स्ट्रक्चर आप लोग बना लेंगे आप कॉपी में इसका अंसर बता देता हूं और यह आप अपने कॉपी में बनाएंगे ठीक है आप जब पीडियम मिल जाए तो आपको यह क्या क करना है अगर आपके पुरानी बुक है तो इसमें आप हाइब यह संकरन का लेशन खोल लेजेगा और इसमें दिया गया होगा इस ट्रक्चर दिया गया होगा सभी वाली क्यों के ठीक है तो उसको ध्यान से पढ़ लिजेगा और ठीक क्लास में हम जल्दी डिसक्स करेंगे इसलिए आप बिल्कुल चिंदा मत करिए आप फर प्रस्ट की आप प्रक्रिति से आप लोग आउगत रहें क्योंकि अगर आपका सब्जेक्टीव एक्जाम होगा तब भी अप्रिपियर होंगे और अगर आप जक्तिव होगा तो बिल्कुल भी आप चिंदा मत करेंदे जन्हें कि आपकी तयारी बहतर होगी आप भोग स्पीस करते रही और एंसर देने का परयास करें दिए मैं सभी का comment देख रहा हूं और प्रियास करूँगा कि आप सभी के comment का जबाब देने का ठीक है लेकिन आप करते रहीं सबाने का प्रियास करेंगे चलिए इसका हो जाएगा किसका सी यू एच टू ओफोर प्लस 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 आयन का स्ट्रिक्चर क्या होगा इसक्वारग आप्सने दिया गया है 78 नमर पर ध्यान देंगे पूछा गया है दबॉन और एंगिल आप पीएच थी बॉन एंगिल इन पीएच थी उल्ड भी ट्रेंट तू प्लोस्ट है पीएच थी का बॉन एंगिल कितना होगा आपको बताना है अधाता नमबर प्रस्ट इसका अंसर हो जाएगा आपसर नमबर ए यानि 90 डिग्री पीएच थी का बॉन एंगिल कितना हो जाएगा 90 डिग्री हो जाएगा दूसरे पर ध्यान देंगे उन्यासी नमर प्रस्ट नहें इसका जो एंगल होता है बॉन एक्टान है वह आपसर्ट होते हैं और इनमें संक्रन क्या होता है यानि किस संक्रन में इसका जो एंगल होता है बॉन एंगल होता है 90 डिग्री होता है और बॉन प्यर बॉन प्यर एलक्टान क्या होते हैं अब जड होते हैं इनमें से किस संक्रन में ठीक है बॉन एंगल नाइंटी डिगरी होती है और यह क्या करते हैं बॉन पियर एलक्टान आपजर्ब करते हैं यह राइट एंसरी आपसन नमर डी असी नमर प्रसपर ध्यान देंगे दिया गया एनेज थी बॉन एंगल इस लेस देन टेट्राहेडल बॉन एंगल डिव टू यानि क से बताएंगे आपको अंसर ऐसी नमर प्रसन का एंसर क्या हो झाएगा इसका यह सोगतों इसका प्ली इंगल झाली बॉनबर क्लास में 40 important question को डिसक्स किये हैं दोस्तों इन सभी प्रस्नों को आप PDF के द्वारा अगर आपको PDF प्राक्त हो जाता है क्लास के बाद आपको PDF मिल जाएगा और उसके बाद में आप लोग इसकी प्रैक्टिस करेंगे ठीक है दोस्तों और इस वीडियो के बारे में अपनी राय जरूर देंगे देखें जो नेव निव स्लेबस है आपका उसके लिए आप बहुत लोग परिशान हैं कि सर 2021 में क्या होगा एक्जाम से परिच्छा होती थी तब उनको क्या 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 गया 2017 में क्या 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 गया कि अब यूज नहीं सिच्छा नीट में लोग अक्यवल ढकोसला है कोई चेंज नहीं हूआ बस थोड़ा सा ब्यावसाइक सब्जेक्ट के बारे में नई सिच्छा निट में कहा गया है उसी के अनुसार इसको समेस्टर वाइज में बार दिये दो समेस्टर में हो गया अब फर्स समेस्टर और दो समेस्टर दो एक्जाम होगा इससे आप लोग का काम थोड़ा सा और आस सब्सक्राइब करें लेकिन आप पराबर प्रैक्टिस करते रहें अगर होते हैं तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहें आपकी सारी तैयारी करा दी जाएगी देखें जिन लोगों का कमेंट आ सार्द स्लेबस चालाइद आप लोग अपना से बेखें दो मिला लीजी आप का स्लेबस Kapya है Qya वह संतिखें अगर आपका स्लेवस इससे मैच करता है देखें बीसी में जितने भी बुके हैं जिनका भी स्लेवस है चाहें वह जिस इन्वर्सिटी को सब क्या है सबका स्लेवस सेम है इसमें कोई बदलाव नहीं बस टॉपिक्स थोड़ा सा चेंज है तो इसलिए बिल्कुल घपड़ाएं सब्सक्र grass रहें और हर व्व वीडियो को आप आप वाच करिये पूरा वीडियो देखें और टेली कलास अटेंड करिए ठीक्छे हैं और जिनको भी ठिक करती है सब लोग कह रहें सर कुछ objective class हो या लिखित पर इच्छा के अधार पर आपकी तयारी कराए जाए तो आप लेख कमेंट करके आप लोग बताएंगे अपनी राय ठीक है दोस्तों और हमारा आज का सेशन यहीं पर समाफ्त होता है मिलते हैं किसी अगली वीडियो में तब तक के ले जाएं चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके तब जाएएगा वीडियो को लाइक कर दीजेगा और दोस्तों में वीडियो को सेर करिएगा ठीक है दोस्तों चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में आपकी एगली वीडियो यानि अगली क्लास कप होगी नौ बज़े आपकी फिजिक्स टाइब पर संसाल्फ करेंगे यानि फॉस्ट चेप्टर का चलिए आज का हमारे सेजन समाबत होता है और मिलेंगे कल फिर इसी टाइम रोज रात आठ बजे बने रहें इस पेसेड़ी पैंट के साथ और अपनी तैयारी बेहतर बनेए